Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 1 मार्च 2021 के Himachal Pradesh के Current Affairs. स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले practice question. So the question is, under the universal immunization programme how much percentage of children in Himachal Pradesh aged 12 to 23 months have been fully vaccinated? Universal टीकाकरण कार्यक्रम के तहत Himachal Pradesh में 12 से 23 महीने की आयु के कितने प्रतिशत बच्चों का पूरी तरह से टीकाकरण किया गया है? ये चार ऑप्शन हैं और जो भी करेक्ट आंसर है कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा। वीडियो के एंड में हम इसको डिस्कस करेंगे। So the first question is, in which district of Himachal Pradesh historic Vijay high school is situated? Himachal Pradesh के किस जिले में ऐतिहासिक विजय हाई स्कूल स्थित है? ऑप्शन है चंबा, शिमला, मंडी, कांगड़ा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मंडी। तो Himachal Pradesh के मंडी डिस्ट्रिक्ट के मंडी टाउन में स्थित है विजय हाई स्कूल और काफ़ी हिस्टोरिक स्कूल है। न्यूज़ में क्यों है? तो इस स्कूल की जो ओल्ड बिल्डिंग है इसकी काफ़ी हालत ख़राब हो चुकी थी, तो अब इसे रिस्टोर किया गया है, अब इसे नया लुक दिया गया है। आप देख सकते हैं ये उस ओल्ड बिल्डिंग की पुरानी तस्वीर है और अब इसे रिस्टोर किया गया है और इस तरह से दिख रही है अब ये न्यू बिल्डिंग। बात करें विजय हाई स्कूल की, वर्ष 1866 में मंडी रियासत के उस समय के राजा विजय सेन द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। पहले ये मिडिल स्कूल था, लेकिन वर्ष 1921 में इसे हाई स्कूल बना दिया गया। वर्ष 1998 तक इसी ओल्ड बिल्डिंग में क्लासेस लगती थी, लेकिन इसकी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। तो वर्ष 1998 के बाद इसी के साथ में ही एक न्यू बिल्डिंग बनाई गई है, वहाँ पर क्लासेस शिफ्ट की गई। वर्ष 2006 में स्कूल के ओल्ड स्टूडेंट द्वारा एक यूनियन बनाई गई और स्टेट गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की गई कि इस ओल्ड बिल्डिंग को रिस्टोर किया जाए। और बाद में जब सरकार ने संज्ञान लिया तो एशियन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से 6 करोड़ की लागत से इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया गया और इस बिल्डिंग को रिस्टोर किया गया। इसके अलावा जो ये ओल्ड बिल्डिंग है विजय हाई स्कूल की, ये काठकुनी आर्किटेक्चर की बनी हुई है और पूरी की पूरी फॉरेस्ट वुड से बनी हुई है और अब इसे रिस्टोर किया जा चुका है। तो मंडी टाउन के जो वहाँ के निवासी हैं उनके द्वारा अब एक और रिक्वेस्ट की गई है Himachal Pradesh सरकार को कि इस बिल्डिंग को अब स्टेट लाइब्रेरी और स्टेट म्यूजियम के रूप में इसका निर्माण किया जाए और जो भी मंडी के कल्चर और हिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी आइटम्स हैं वो सारी की सारी यहाँ पे रखी जाए और टूरिज़्म के बेसिस पर इसे डेवलप किया जाए। बात करें अगर मंडी की, तो पहले इसे मांडव नगर के नाम से भी जाना जाता था और तिब्बती भाषा में इसे सहूर और ज़हूर के नाम से भी जाना जाता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, ऑप्शन में था ज़हूर, तो ज़हूर ही टिक कीजिएगा। तो तिब्बती भाषा में इसे ज़हूर और सहूर के नाम से भी जाना जाता है। तो मंडी का विभाजन सुकेत से हुआ था। साहू सेन का अपने छोटे भाई बाहू सेन से झगड़ा हुआ था और बाहू सेन ने मंडी रियासत की स्थापना की थी। 1527 ईस्वी में अजबर सेन ने मंडी शहर की स्थापना की थी और मंडी रियासत के 10वें राजा थे राजा सिद्धि सेन। उनके द्वारा मंडी में 14 आदित्य मंदिरों का निर्माण करवाया गया था, इसीलिए मंडी को शिवनगरी भी कहते हैं। इसके अलावा मंडी को Himachal Pradesh की कला व सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है।
इसके अलावा जिस बैंक की हेल्प से इस बिल्डिंग को रिस्टोर किया गया है वो है एशियन डेवलपमेंट बैंक। 19 दिसंबर 1966 को इसकी स्थापना की गई थी। इसके प्रेसिडेंट है मसासुगु असाकावा। रिसेंटली पिछले वर्ष इनकी अपॉइंटमेंट हुई थी। इसके अलावा इसका हेडक्वार्टर है मंडालुयोंग, जो कि फिलीपाइंस की कैपिटल है मनीला में। Next is Himachal Pradesh has become eligible to borrow how much additional percent of gross state domestic product in 2020-21। Himachal Pradesh 2020-21 में सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना अतिरिक्त प्रतिशत उधार लेने के लिए पात्र हो गया है। देखिए, एक कंडीशन है जिसको फुलफिल किया है Himachal Pradesh सरकार ने और अब Himachal Pradesh जो है अब एलिजिबल हो चुका है और उधार लेने के लिए। तो जो Himachal Pradesh की ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसका कितना प्रतिशत अब Himachal Pradesh और उधार ले सकता है फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में। देखिए, जो ये जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 2020-21 है 31 March 2021 को अभी ये खत्म हो जाएगा। ये चार ऑप्शन हैं और इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 0.25%। तो Himachal Pradesh सरकार जो है 0.25% ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का अब उधार ले सकता है वित्तीय वर्ष 2020-21 में, लगभग 800 करोड़ रुपए उधार ले सकता है। तो कौन सी कंडीशन है जिसे फुलफिल किया है Himachal Pradesh ने? तो one nation one ration card scheme को जो इसकी डेडलाइन थी उससे पहले पहले ही ऑपरेशनलाइज कर दिया गया है Himachal Pradesh में और अब Himachal Pradesh सरकार जो है एलिजिबल हो चुकी है 800 करोड़ का ऋण लेने के लिए। Next is under which scheme of Himachal Pradesh forest department eco clubs have been set up in the schools to identify open और degraded forest areas for carrying out plantation of indigenous species. Himachal Pradesh one विभाग की किस योजना के तहत स्वदेशी प्रजातियों के वृक्षारोपण के लिए खुले या पतित वन क्षेत्रों की पहचान करने के लिए स्कूलों में इको क्लब स्थापित किए गए हैं? देखिए, Himachal Pradesh के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा एक स्कीम चलाई गई है जिसके अंतर्गत स्कूल सेलेक्ट किए गए हैं और उनमें इको क्लब्स बनाए गए हैं। उन इको क्लब्स का काम ये है कि स्कूल के नियर बाई एरिया में अगर कोई भी ओपन लैंड है और जहाँ पे फॉरेस्ट एरिया कम है, डिग्रेडेड फॉरेस्ट एरिया है, वहाँ पे प्लांटेशन की जाएगी, पौधारोपण किया जाएगा। तो कौन सी स्कीम के तहत ये कार्य किया जाएगा? ऑप्शन है स्वर्णिम छात्र योजना, राज्य वन वृद्धि योजना, स्टूडेंट फॉरेस्ट इको योजना, विद्यार्थी वन मित्रा योजना। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, विद्यार्थी वन मित्रा योजना। Himachal Pradesh के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा इस स्कीम को चलाया गया है जिसका नाम है विद्यार्थी वन मित्रा योजना। इसके अंतर्गत स्कूल सेलेक्ट किए गए हैं और उनके नियर बाई जो भी ओपन और डिग्रेडेड फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पर Himachal Pradesh की जो स्वदेशी प्लांट है उनकी प्लांटेशन की जाएगी, उनका वृक्षारोपण किया जाएगा। और जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंतर्गत भी अवेयरनेस क्रिएट की जाएगी कि किस तरह से पौधारोपण किया जाता है और जो भी ये प्लांट लगाए जाएंगे एक स्टूडेंट द्वारा एक प्लांट लगाया जाएगा और उनकी मेंटेनेंस है वो भी स्टूडेंट्स द्वारा रखी जाएगी।
इसके अलावा कुछ आंकड़े जारी किए गए हैं इस स्कीम के अंतर्गत। वित्तीय वर्ष 2018-19 में Himachal Pradesh के 228 स्कूलों में लगभग एक सौ चौंसठ दशमलव तीन शून्य हेक्टेयर एरिया में एक लाख छियासठ हज़ार आठ सौ तीन पौधा पौधारोपण किए गए थे। वित्तीय वर्ष 2019-20 में एक सौ छियालीस स्कूलों में एक सौ इकतीस दशमलव पाँच हेक्टेयर भूमि पर छियासी हज़ार सात सौ दो पौधों का पौधारोपण किया गया था। Next is what is the total forest cover of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का कुल वन अनावरण कितना है? ऑप्शन है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, सैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर, पंद्रह हज़ार चार सौ तैंतीस दशमलव पाँच दो स्क्वायर किलोमीटर, सोलह हज़ार तीन सौ छिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर। तो Himachal Pradesh का जो टोटल फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्ट कवर है, वो है सैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर। और टोटल फॉरेस्ट एरिया का जितना फॉरेस्ट ग्रीन फॉरेस्ट कवर है वो है पंद्रह हज़ार चार सौ तैंतीस दशमलव पाँच दो स्क्वायर किलोमीटर। और फॉरेस्ट एरिया में जितना अबव ट्री लाइन है वो है सोलह हज़ार तीन सौ छिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। इसके अलावा इसकी अगर परसेंटेज पूछेंगे तो इसको डिवाइड करना है हमने Himachal Pradesh के टोटल एरिया से, लगभग ये sixty eight point one six percent आएगा। Next is doctor Abhishek Thakur and doctor Anandita Thakur have been awarded with which award for their outstanding work during the COVID nineteen pandemic. Doctor Abhishek Thakur और डॉक्टर आनंदिता ठाकुर को कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान उत्कृष्ट कार्य करने के लिए किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है हिमाचल अचीवर अवार्ड, शिखर सम्मान, हिम सर्वोच्च award, excellence award. Correct answer है option A Himachal achiever award. तो डॉक्टर अभिषेक ठाकुर और डॉक्टर आनंदिता ठाकुर आप देख सकते हैं इमेज में, इन दोनों को हिमाचल अचीवर अवार्ड से सम्मानित किया गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के दौरान इन्होंने हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी आउटस्टैंडिंग कार्य किए हैं। जो इनकी अकोमोडेशन है इन्होंने सरकार को फ्री दे दी थी कोविड डेडिकेट केयर सेंटर बनाने के लिए। इसके अलावा हमीरपुर टाउन में ये साई हॉस्पिटल को भी सुचारू रूप से चलाते हैं। और ये जो अवार्ड है अमर उजाला द्वारा प्रस्तुत किया गया था और इन दोनों को ये अवार्ड दिया गया मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा। डिस्कस करते हैं practice question. So the question is, universal टीकाकरण कार्यक्रम के तहत Himachal Pradesh में 12 से 23 महीने की आयु के कितने प्रतिशत बच्चों का पूरी तरह से टीकाकरण किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 89.3%। तो fifth national family health survey जारी किया गया केंद्रीय सरकार द्वारा, जिसमें कि Himachal Pradesh के लगभग 11,000 हाउस कवर किए गए और Himachal Pradesh के 12 से 23 महीने तक के बच्चों का डाटा दिया गया। उसमें से 89.3% बच्चे ऐसे हैं जिन्हें कि फुली वैक्सीनेशन प्रदान की गई यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत। इससे पहले पाँच वर्ष पहले ये fifth national family health survey चलाया गया था और जिसमें उस समय पता लगा था कि 69.5% बच्चे ही ऐसे हैं जिन्हें कि वैक्सीनेशन प्रोवाइड की गई है।
और Himachal Pradesh जो है पूरे इंडिया में लगभग 22 स्टेट्स जिसमें कवर की गई थी उनमें सेकंड नंबर पर है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत। नंबर वन पर है दादर नगर हवेली एंड दमन एंड दीव, जिसने कि 95% कवरेज की है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत। इसके अलावा कुछ और आंकड़े भी जारी किए गए। Himachal Pradesh उन चार राज्यों में से एक राज्य है जिन्होंने कि कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के दौरान इस इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में कोई गैप नहीं दिया। इसके अलावा जो Himachal Pradesh की नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट है वो भी कम हो चुकी है, पहले थी 25%, अब हो चुकी है 20.5%। नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट का मतलब है कि जन्म से लेकर 28 दिन के बीच बीच में कितने बच्चों की मृत्यु होती है, तो अब इस परसेंटेज में कमी आई है, वो हुई है 20.5%। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में भी कमी आई है, पहले थी 34%, अब हो चुकी है 26%। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का मतलब है कि एक वर्ष तक के बच्चों की कितनी मृत्यु होती है, वो होती है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। इसके अलावा जो अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट है वो भी, उसमें भी कमी आई है, 38% पहले थी, अब हो चुकी है 29%। इसके अलावा Himachal Pradesh के बिलासपुर और चंबा डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिन्होंने कि 100% कवरेज की है और Himachal Pradesh में सबसे लोवेस्ट थी हमीरपुर और ऊना डिस्ट्रिक्ट की। हमीरपुर ने 74% कवरेज की है और ऊना ने 74.5% कवरेज की है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत। बात करें यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम की तो वर्ष 1985 में भारत सरकार द्वारा इसे चलाया गया था और वर्ष उन्नीस सौ बानवे में child survival and safe motherhood programme के अंतर्गत इसे पार्ट बनाया गया। और अब ये की एरिया है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का, जिसे कि 2005 से शुरू किया गया था। इसके अलावा जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है इसके अंतर्गत 12 तरह के डिजीज़ हैं जिन्हें कवर किया जाता है, उनकी दवाई पिलाई जाती है बच्चों को, जिसमें कि tuberculosis, diphtheria, pertussis, tetanus, poliomyelitis, measles, hepatitis B, diarrhoea, Japanese encephalitis, rubella, pneumonia और न्यूमोकोकल डिजीज़, ये 12 ऐसे डिजीज़ हैं जो कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत कवर किए जाते हैं। और Himachal Pradesh के नेशनल हेल्थ मिशन के डायरेक्टर हैं डॉक्टर निपुण जिंदल। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे telegram channel से ले सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.